हेलो दोस्तो वेलकम टू राइड विद बाइक रजत यूटूब चैनल दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यमा की अपकमिंग बाइक यमा आर वन टू फाइब के बारे में लेकिन यमा ने अपनी XSR125 वाले लुक के साथ एक निव बाइक को ग्लोबली लॉंच करने जा रही है जिसका नाम यमा कंपनी ने XSR125 रखा है और इसको इस साल के एंड में वर्ल्ड वाइल लॉंच कर दिया जाएगा इसमें आपको 125 CC के सिंगल स्रेंडर वाला इंजन जा गया है जिससे आपको टोप इंड अच्छा मिल पाई डामेंड फ्रेम बेस पर यह बाइक होने वाली है और डुल डिक्स के साथ यह बाइक लॉंच होगी बात में इसमें सिंगल चैनल ABS 8 किया जाएगा फ्रेंट में 292 mm का डिक्स साइज देखने को मिलेगा और रियर मे 220 mm का डिक्स प्लेट का सेट अप देखने को मिलेगा सेस्पेंशन के बात करें तो फ्रेंट में टेलिस्कॉपिक फोक्स सेस्पेंशन देखने को मिलेगा और रियर में मनो 100 को लगाया गया है और वहाई अगर इसके टायर साइज के बात करें तो फ्रेंट में 187 सेक्षन के टाहिर देखने को मिलेगा निव XSR 125 में एक चीज थोड़ा सा अलव होने वाला है वो यह है कि जो XSR 125 है वो XSR 155 से 10 mm टॉलर है मतलब 10 mm लंबा है XSR 155 से XSR 125 मीडिया रिपोर्ट के माने तो ऐसा अपडेट आ रहा है कि इस बाइक को इंडिया में भी बहुत ज़र लॉंच किया जाएगा के टियम की डूइक एक सो पचीस और बजाज की एनेस एक सो पचीस को कड़ी टक कर देने के लिए यमा XSR125 के अगर प्राइजिंग के बात करें तो इसका एक्सपेक्टेट एक्स और उन प्राइज एक लाग के उटपर होने वाला है तो दोस्तो अब हमें देखना है कि ये बाइक इंडिया में कितनी जल्दी लॉंच होती है क्योंकि XSR125 का तो वेट काफी लंबे समय से कर रहे हैं बट वो तो इंडिया में लॉंच नहीं हो रही है कम से कम ये XSR125 को इंडिया में लॉंच कर दिया जाए तो दोस्तो मुझे जहां तक लगता है कि XSR125 के जो डिटेल से वह आप सभी को पता होगा क्योंकि इतने डिमांडिंग में ये बाइक है और इतने वीडियो इस पर बने हुए है तो मैं उस चीज़ को इसमें कभर निक करने वाला हूँ कि XSR125 में क्या कुछ मिलने वाला है उसका मैंने वीडियो बनाया है तो आप लोग मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं बट मैंने इसमें जो बैसिक अपडेट आया हुआ है कि YAMA XSR125 के बारे में आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक पर भी चेक कर सकते हैं वहाँ से एक क्लिक से आप मुझे फोलो कर सकते हैं तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए रैड विद बाइक